Hello friends, जय हिंद and welcome back to the another video. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PTET। अगर आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं 2023 के लिए, और गाइस यहाँ पे आपको फॉर्म में फोटोग्राफ, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन कैसे अपलोड करना है, ये आपसे अपलोड नहीं हो पा रहा है। तो गाइस कैसे अपलोड करना है आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा, जिससे आप यहाँ पे photo सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन को यहाँ पे मिस्टेक फ्री अपलोड कर पाओ। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे गाइस आपको मिल जाएगा। अब देखिए गाइस यहाँ पे photo सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन अपलोड करने से पहले जो गाइडलाइन होता है इसको ध्यान से रीड करना बहुत ही ज़रूरी है। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको रिसाइज करके भी दिखाऊंगा, साथ में अपलोड करके दिखाऊंगा, मतलब कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। सबसे पहले गाइस यहाँ पे गाइडलाइन को हम देखते हैं तो आपका जो photo होता है गाइस यहाँ पे आपको 100 KB से ज़्यादा नहीं आपको करना है, मतलब 100 KB इसका फाइल रहना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। JPG format में आपका यहाँ पे रहना चाहिए फाइल। आप देखिए गाइस आपका जो सिग्नेचर होता है 50 KB से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, और आपका जो सिग्नेचर होता है ब्लैक के ब्लू इंक से आपको वाइट पेपर में सिग्नेचर करना है। तो ये इसका गाइडलाइन है। साथ में गाइस आपको यहाँ पे आपका जो हैंड थंब इंप्रेशन होता है ये आपको यहाँ पे देना होगा। तो गाइस आपका जो थंब इंप्रेशन होता है ब्लैक के ब्लू इंक से आपको यहाँ पे करना है, वाइट पेपर में आपको यहाँ पे थंब इंप्रेशन। अब देखिए गाइस यहाँ पे आपका विड्थ और हाइट होता है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसका विड्थ होता है यहाँ पे 8 सेंटीमीटर से यहाँ पे आपको अधिकतम गाइस यहाँ पे आप रखना है यहाँ पे 10 सेंटीमीटर। साथ में सिग्नेचर का जो इसका विड्थ और हाइट होता है गाइस 5 सेंटीमीटर से आपको यहाँ पे 30 से मतलब 3 सेंटीमीटर के बीच में आपको यहाँ पे रखना है। साथ में इसका अंगूठे का जो यहाँ पे थंब इंप्रेशन होता है सेम आपको यहाँ पे रखना है। तो चलिए गाइस आपको सबसे पहले रिसाइज करके दिखाता हूँ, इसके बाद मैं आपको अपलोड करके भी दिखाऊंगा। सबसे पहले गाइस यहाँ पे फोटोग्राफ, सिग्नेचर और जो थंब इंप्रेशन होता है इसको रिसाइज करने के लिए हमको प्ले स्टोर में जाना होगा। अब देखिए गाइस यहाँ पे प्ले स्टोर में आएंगे, आपको सिंपल सर्च करना है photo रिसाइजर। ये आपको सर्च करना है प्ले स्टोर में। ये ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। अगर आप लैपटॉप से रिसाइज कर रहे हैं तो पेंट का जो ऑप्शन होता है उसमें जाके photo को रिसाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मोबाइल से आपको रिसाइज करके दिखा रहा हूँ, आप लैपटॉप या पीसी से भी रिसाइज कर रहे हैं तो सेम आपका जो प्रोसेस होता है होने वाला है। सबसे पहले इस वाले ऐप को ओपन कर लेना है गाइस। ओपन करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद सबसे पहले करना क्या है गाइस, आपको यहाँ पे photo सेलेक्ट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं अपना photo. तो इस प्रकार आपको सेलेक्ट कर लेना है कोई भी एक photo. इसके बाद देखिए गाइस हमारा जो रिसाइज कर लेना है, यहाँ पे रिसाइज वाला ऑप्शन में आना है यहाँ पे। इसके बाद ऊपर की ओर स्क्रॉल कर लेना है। ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा फाइल साइज। यहाँ पे कस्टम में आपको क्लिक कर लेना है photo को रिसाइज करने के लिए। सिंपल गाइस इस वाले बॉक्स में आपको क्या करना है, आपको लिख लेना है यहाँ पे आपको 500 लिख लेना है, क्योंकि इसका विड्थ और हाइट वही हमको बोला गया है जो यहाँ पे अपलोड करना है। और इसका जो हाइट होता है गाइस यहाँ पे 1000 के बीच में रख लेना है। तो इस प्रकार इसका विड्थ हाइट रख सकते हैं। साथ में इसका जो फाइल का जो साइज़ होता है नीचे आप यहाँ पे सेट करेंगे। फाइल का साइज़ गाइस हमको रखना है 100 KB से ज़्यादा नहीं रखना है, तो 80 KB में यहाँ पे कर लेते हैं। सिंपल गाइस यहाँ पे ओके में क्लिक कर लेना है। तो सेकंड वाला जो photo होता है इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद देखिए गाइस हमारा जो photo होता है यहाँ पे रिसाइज हो चुका है। इसको फाइल साइज में यहाँ पे मतलब गैलरी ऑप्शन में जाना है यहाँ पे। इसके बाद अपलोड कर लेना है अपना गैलरी में। इसी टाइप से गाइस हम यहाँ पे सिग्नेचर को भी रिसाइज कर लेते हैं। एड वगैरह चलता है तो गाइस इसको स्किप कर लेना है। इसी प्रकार अब देखिए गाइस इसी प्रकार हमको सिग्नेचर को भी रिसाइज कर लेना है। यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है सिग्नेचर को। तो कोई एक अच्छा सा सिग्नेचर को यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसको मुझे अपलोड करना है। तो ये वाला सिग्नेचर को यहाँ पे ले लिया। अब यहाँ पे फिर से आना है रिसाइज में। अब देखिए गाइस इसका विड्थ और हाइट जैसे बोला गया है वैसे आपको रिसाइज करना है। यहाँ पे आ जाना है फिर से, यहाँ पे आपको फाइल साइज में आ जाना है। यहाँ पे कस्टम में क्लिक कर लेना है। इसके बाद करना क्या है गाइस, आपको इस वाले बॉक्स में आपको क्या करना है, 300 लिख लेना है, 300 इसमें लिख लेना है और आपको इसमें 500 लिख लेना है, क्योंकि इसका विड्थ और हाइट यही रखना है हमको। तो इस प्रकार लिख लेना है। आप देखिए गाइस फाइल का जो साइज़ होता है 50 KB से ज़्यादा नहीं करना है, तो सिंपल गाइस यहाँ पे हम 50 KB ही कर लेते हैं। अब देखिए गाइस ये इसका विड्थ है, ये इसका हाइट है, ये फाइल का साइज़ है, तो 50 KB से ज़्यादा नहीं करना है फाइल का साइज़। सिंपल ओके में क्लिक कर लेना है। सेकेंड वाला सिग्नेचर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में आ जाना है फिर से यहाँ पे इसमें। इसके बाद सबसे यहाँ गैलरी ऑप्शन में आएंगे। इसके बाद सिंपल अपलोड में क्लिक कर लेना है। जैसे अपलोड में क्लिक करेंगे तो गाइस आपका जो सिग्नेचर होता है अपलोड हो जाएगा गैलरी में। अब देखिए गाइस मैंने जो photo सिग्नेचर और यहाँ पे थंब इंप्रेशन के लिए सेम प्रोसेस है, जैसे मैंने सिग्नेचर को रिसाइज किया वैसे ही आपको थंब इंप्रेशन को भी रिसाइज करना है। अब यहाँ पे मैं अपलोड करके आपको दिखा देता हूँ जो photo सिग्नेचर और जो मैंने थंब इंप्रेशन यहाँ पे जो रिसाइज किया है उसके यहाँ पे सिंपल अपलोड करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस अपलोड सेक्शन में आ जाना है सबसे पहले यहाँ पे, तो फिर रिफ्रेश कर लेता हूँ। इसके बाद सिंपल यहाँ पे चूज़ फाइल में क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद फाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले photo को अपलोड करके दिखा देता हूँ। तो ये जो photo होता है गाइस सिंपल इस प्रकार मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस ये जो होता है photo हमारा आ चुका है। अब इसी प्रकार गाइस यहाँ पे हम सिग्नेचर को भी ले लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपको टेंशन नहीं लेना है, ये जो photo होता है और जो सिग्नेचर होता है सारे यहाँ पे आ जा रहा है, इससे कोई भी दिक्कत या परेशानी नहीं हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आ रहा है। जैसे हम नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो हमारा जो भी photo सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन होता है वो शो हो जाएगा। तो थंब इंप्रेशन को भी यहाँ पे मैं ले लेता हूँ। तो इस प्रकार ले लेना है गाइस थंब इंप्रेशन को। आप देखिए गाइस यहाँ पे photo सिग्नेचर जो थंब इंप्रेशन होता है यहाँ पे आ चुका है। टेंशन नहीं लेना है गाइस, यहाँ पे आपको नहीं शो हो रहा है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, सिंपल आपको नेक्स्ट में क्लिक कर लेना है। अगेन गाइस यहाँ पे आपको मैं यहाँ पे सबसे पहले माता जी का नाम यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। इसके बाद आगे का प्रोसेस होता है गाइस यहाँ पे आ जाएगा। सिंपल यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कर लूँगा। जैसे गाइस यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप से photo सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन होता है शो हो जाएगा। तो इस प्रकार गाइस यहाँ पे आपको photo signature thumb impression upload करना है। I hope guys video आपको समझ में आया होगा, जानकारी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। कोई भी क्वेरी हो तो गाइस मुझे comment बॉक्स में comment करेंगे। तो गाइस चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Take care, bye bye, thank you so much guys.